नमस्कार साथियों, आपका हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। देखिएगा, आज हम विशेष बात करेंगे, वो करेंगे यूरोप महाद्वीप को लेकर। क्या होता है कि आप जब भी तैयारी करना स्टार्ट करते हैं तो इन महाद्वीपों को लेकर या फिर मैं बोलूं सागरों को लेकर आपको हमेशा कंफ्यूज होता है। मैं स्पेशली आज बात करूंगा जो यूरोप महाद्वीप है, उस यूरोप महाद्वीप के आसपास वाले एरिया में जितने भी सागर हैं उनको हम देखने वाले हैं। तो देखिए, और ये जो हम देखने वाले हैं वो बिल्कुल थ्री के हिसाब से देखने वाले हैं, जिससे आप एग्जाम में आसानी से क्वेश्चन को सोल्व कर पाओगे। चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। जैसा आपको थ्री मैप नजर आ रहा है, ये हमारा इंडिया है। यदि हम ऊपर की ओर चलते हैं इसके, ठीक है, और फिर थोड़ा सा पश्चिम की ओर चलते हैं तो आपको यूरोप महाद्वीप नजर आ जाएगा। ये वाला जो एरिया है, ये वाला जो पूरा एरिया है, ये एक्चुअल में यूरोप महाद्वीप का है। अब इसमें देखते हैं कि महासागर के आसपास के जो छोटे-छोटे सागर हैं वो कौन-कौन से हैं। देखिएगा, इनको थोड़ा सा समझने का हम प्रयास करते हैं। आपको वैसे यहां पर जो नजर आ रहा है ये वाला एरिया, ये वाला एरिया, तो इस वाले एरिया को हम जानते हैं सारे के सारे किस नाम से, अटलांटिक ओशियन के नाम से, या फिर मैं बोलूं अटलांटिक महासागर। देखिएगा, अटलांटिक महासागर का जो पूर्वी पार्ट है, ठीक है, ऊपर वाला, तो उसे हम किस नाम से जानते हैं, यूरोप के नाम से। वैसे मेनली जो अफ्रीका के, यानी अफ्रीका के भी पश्चिम में देखेंगे तो अटलांटिक है, यूरोप के पश्चिम में देखेंगे तो भी अटलांटिक महासागर है, जो कि एस की आकृति में है। वहीं से आप कनेक्ट करने का प्रयास करना, अफ्रीका महाद्वीप के जस्ट ऊपर वाला जो हिस्सा है वो यूरोप महाद्वीप का आता है। देखते हैं कि यूरोप महाद्वीप के जो सागर हैं, देखो यहां से आप थोड़ा सा कनेक्ट करने का प्रयास करेंगे तो आप आसानी से निकाल पाएंगे। देखिएगा, यहां पर ये पूरा का पूरा जो ब्लू वाला जो पूरा पोर्शन है, इसे हम जानते हैं किस नाम से, अटलांटिक महासागर। इस अटलांटिक महासागर में देखो, आप यहां पर थोड़ा सा जूम करेंगे हम तो आप आसानी से देख पाओगे ये वाले हिस्से को। देखिए यहां पर क्या है कि थोड़ा सा हिस्सा जो अफ्रीका को और यूरोप को अलग कर रहा है, बीच में थोड़ी सी पानी की सकरी सी खाई सी मान सकते हैं, ठीक है। इसे हम जानते हैं जिब्राल्टर जलसंधि के नाम से, जो कि अफ्रीका को यूरोप महाद्वीप से अलग करता है। एक्चुअल में देखा जाए तो मैं ये भी बोल सकता हूं कि ये इधर वाला अटलांटिक महासागर है, वो इस जिब्राल्टर जलसंधि के माध्यम से ये वाला जो पूरा का पूरा ब्लैक ब्लैक सा नजर आ रहा है आपको, इसे यानी कि हम बोल सकते हैं कि भूमध्य सागर या फिर मैं बोलूं मेडिटेरियन सी, इसको आपस में जोड़ता है। मतलब अटलांटिक महासागर को भूमध्य सागर से जोड़ने का जो काम कर रही है वो कर रही है स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, या फिर मैं बोलूं तो जिब्राल्टर जल संधि। आप यहां से थोड़ा सा कनेक्ट करने का प्रयास करना। जैसे ही हम जिब्राल्टर जल संधि के माध्यम से आगे बढ़ते हैं, ठीक है, वैसे हम जानते हैं कि ये जो ब्लू ब्लू सा नजर आ रहा है ये मोरक्को देश है, जो कि अफ्रीका का देश है, और ऊपर की ओर देखते हैं तो ये स्पेन है जो कि यूरोप का है। इन दोनों के मध्य है ये जिब्राल्टर जल संधि। इस जिब्राल्टर जल संधि के माध्यम से क्या होता है कि हम अटलांटिक महासागर से सीधा कहां पर प्रवेश कर रहे हैं, इस मेडिटेरियन सी में, जिसे मैं बोलता हूं भूमध्य सागर हिंदी में। देखिए ये जो पूरा का पूरा ब्लैक ब्लैक पोर्शन नजर आ रहा है, ये सारा का सारा, ये वास्तव में क्या है, भूमध्य सागर ही है। लेकिन क्या होता है कि अलग-अलग देशों के पास में इसको अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है, ठीक है। वैसे है तो एक्चुअल में पूरा का पूरा ये यहां से लेकर मैं यहां तक की बात कर रहा हूं, ये सारा का सारा भाग एक्चुअल में मेडिटेरियन सी या फिर भूमध्य सागर ही है, जो कि जुड़ा हुआ किससे है, अटलांटिक महासागर से। लेकिन क्या होता है कि जो देश हैं उन्होंने क्या कर दिया कि अपने आसपास के जो छोटे-छोटे से भाग हैं जलखंड के, उनको नाम अलग-अलग दे दिया। तो उनमें सबसे पहले आते हैं हम यहां पर, देखिएगा यहां पर आपको मेडिटेरियन सी नजर आ रहा है। इस वाले पूरे पार्ट को मेडिटेरियन सी या फिर भूमध्य सागर के नाम से जाना जाता है। यहां पर आप देख पा रहे हैं कि एक तो सार्डिनिया द्वीप है और एक है क्रोएशिया द्वीप। इनमें से एक फ्रांस के अधिकार में आता है, एक इटली के अधिकार में आता है। लेकिन सबसे पहले आप यहां पर देखने का प्रयास करो, ये क्या है, टेरिटेरियन सी या टेरियन सी। यदि हम इस भाग की बात करते हैं तो एक्चुअल में ये भाग तो भूमध्य सागर का ही है, लेकिन ये इटली के पश्चिमी साइड की हम बात करते हैं तो इसे पुकारा जाता है टेरेनियन सागर, या फिर इसे बोल सकते हैं टेरेनियन सी, ठीक है। यहां से हम आगे चलते हैं, देखिए ये इटली का सिसिली द्वीप आ गया, यहां पर ये माल्टा है। अब इटली के जस्ट नीचे देखते हैं, देखो ये इटली वाला पार्ट है जिसकी राजधानी रोम है। इटली के जस्ट नीचे देखते हैं तो आपको नजर आता है आयोनियन सी, या फिर मैं इसे बोल सकता हूं हिंदी में आयोनियन सागर, ठीक है। वहीं से आप देखो इटली के यदि हम बात करते हैं पूर्व की ओर, मैं थोड़ा सा इसको घुमा देता हूं, ये देखो ये इटली आपको नजर आ रहा है। इटली के यदि मैं पूर्व साइड की बात कर रहा हूं तो आ रहा है नजर आपको एड्रियाटिक सी, यानी एड्रियाटिक सागर तो इटली के पूर्व में है। इटली के पश्चिम की बात करते हैं तो टेरेनियन सी है, और इटली के जस्ट नीचे बात करते हैं तो आयोनियन सी है। तो तीन तो आप कनेक्ट कर पाएंगे, लेकिन ये वास्तव में भाग किसका है, भूमध्य सागर का ही भाग है। तो ये याद हो जाएगा कि इटली के पूर्व में बात करते हैं एड्रियाटिक सी है, और इसके पश्चिम में बात करते हैं तो टेरेनियन सी है, और नीचे बात करते हैं तो आयोनियन सी है। अब इस आयोनियन सी के माध्यम से हम देखो थोड़ा आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं, और ये देखो एक्चुअल में भूमध्य सागर का ही भाग बताया मैंने। फिर आप यहां पर देखो, ठीक है, ग्रीस, ठीक है, ग्रीस यानी प्राचीन बोलूं तो मैं यूनान, यूनान इसके आसपास वाला एरिया जो है, और इधर बात करें तो जैसे ये वाला जो है, ठीक है, यहां पर सी ऑफ मरमरा नजर आ रहा है, तुर्की का नाम सुना है ना आपने। इधर देखें तो तुर्की है, इधर देखें तो ग्रीस है। तुर्की और ग्रीस, या फिर मैं ग्रीस को यूनान भी बोल सकते हैं, प्राचीन समय में यूनान बोलते हैं। देखिएगा कि ग्रीस और जो तुर्की है उन दोनों के बीच में एक सागर है, तुर्की और ग्रीस के बीच में। तुर्की और ग्रीस के बीच वाले सागर को नाम दिया जाता है एजियन सी। कौन सा? एजियन सी, या फिर मैं बोल सकता हूं एजियन सागर। यह भी वास्तव में भाग किसका है? यह भी वास्तव में जो भाग की बात करेंगे तो यह भूमध्य सागर का ही है। देखिएगा हम एजियन सी से आगे बढ़ते हैं तो देखो आपको हल्का सा यहां पर नजर आएगा, ये देखो सी ऑफ मरमरा। मैं थोड़ा सा जूम करने का, जूम वैसे हो गया है। देखिए यहां वाला जो पोर्शन है उसे जानते हैं हम सी ऑफ मरमरा के नाम से। मैं थोड़ा सा कोशिश करता हूं लिखने की, चलिएगा देखिए सी ऑफ मरमरा। चलिए देखो ये वाला जो पूरा का पूरा पोर्शन है इसे हम जानते हैं मरमरा सागर के नाम से, ओके। और ये इधर से और इधर से क्या है, थोड़ा सा बीच में से रिक्त स्थान है जिससे इस एजियन सी अर्थात भूमध्य सागर का पानी इसमें चला जाता है। इधर देखते हैं तो आपको नजर आ रहा है blacksea, यानी जिसे हम काला सागर कहते हैं। काला सागर और मरमरा सागर, ठीक है, काला सागर और इधर कौन सा है मरमरा सागर, और इधर है एजियन सी, या फिर मैं बोलूं तो भूमध्य सागर। मैं सिंपल सी एक बात बोलता हूं कि काला सागर और भूमध्य सागर को आपस में जोड़ने का जो काम करता है वो करता है मरमरा सागर, यानी सी ऑफ मरमरा, ठीक है। यहां पर क्या है देखिए, ये एक्चुअल में तुर्की का भाग है, मेन तुर्की, ठीक है। और ये तुर्की का मैं बोलूं तो ये देखो, ये तो पूरा का पूरा जो तुर्की है जो मरमरा सागर से नीचे वाला, ये एशिया महाद्वीप में आता है। वहीं पर ये वाला जो है ये भी एक्चुअल में तुर्की का इस्तांबुल ही है, जो कि तुर्की के अंडर ही है, लेकिन इसे कंसीडर किया जाता है यूरोप महाद्वीप में, ओके। तो मरमरा सागर एक्चुअल में दो भागों में बांट रहा है, किसको? तुर्की को, इस्तांबुल को अलग कर रहा है तुर्की से, ठीक है। यहां पर क्या होता है कि दो जल संधियां जुड़ी हुई है और उन जल संधियों के माध्यम से इधर से तो ये क्या होता है कि जो भूमध्य सागर या एजियन सी है वो मरमरा सागर से कनेक्ट हो रहा है, और इधर हम बात करते हैं तो मरमरा सागर blacksea से कनेक्ट हो रहा है। आपने नाम सुना हो बॉस्फोरस जल संधि, एक डार्डानेल जल संधि, हालांकि मैं जल संधि आपको अलग से पढ़ाऊंगा। फिलहाल के लिए आप इतना याद रखिए कि यहां पर एजियन सी है, एजियन सी से आगे चले तो हमें नाम आया मरमरा सागर का, मरमरा सागर से आगे चलते हैं तो नाम आता है काला सागर का, ठीक है, समझ गए। चलिए अब आगे की ओर मूव करते हैं हम।
ये blacksea आ गया और blacksea आपको पता है कि काफी चर्चा में रहा है काला सागर। वजह क्या है कि रूस और यूक्रेन का जो युद्ध हुआ था तो उस समय इसकी जो चर्चा थी वो काफी थी। यहां पर आप देखिए इस काला सागर यानी blacksea और ऊपर है एक एजोव सागर। कौन सा है? एजोव सागर। इनको भी क्या है कि आपस में कनेक्ट हो रहे हैं ये लोग भी। कैसे हो रहे हैं देखिए जरा, यहां पर मैं थोड़ा सा समझाने का प्रयास करता हूं। यहां पर ये तो हमने देख लिया कि सर ये तो काला सागर है, ठीक है, ये लीजिए काला सागर, और ये वाला जो है इसे हम जानते हैं एजोव सागर के नाम से, एजोव सागर। इन दोनों के मध्य क्या होता है कि यहां से हल्का सा छोटा सा रास्ता है जिससे काला सागर का पानी इसमें चला जाता है, और ऊपर वाले को तो जानते हैं हम एजोव सागर के नाम से, और नीचे वाला जो बड़ा सा है इसे हम कहते हैं काला सागर, ठीक है। अब यहां से एक चीज देखना, इन दोनों को जो जोड़ने का काम कर रही है वो कर रही है कर्च जल संधि, ठीक है। हालांकि जल संधि मैं फिर से कह रहा हूं अलग पढ़ेंगे, लेकिन आप देखिएगा कि काला सागर और एजोव सागर इन दोनों को कनेक्ट कर रही है कर्च जल संधि, यानी इसका पानी इधर सीधा चला जाता है। ओके, यहां तक की बातें क्लियर है। मैं एक बार दोबारा से रिपीट करता हूं, देखिएगा। यहां पर हमने बात की एजोव सागर की, एजोव सागर से थोड़ा सा नीचे आते हैं blacksea, blacksea से हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो इधर देखते हैं तो मरमरा सागर है, मरमरा सागर से आगे आते हैं तो भूमध्य सागर आ जाता है, मेडिटेरियन सी। और मेडिटेरियन सी का जो भाग तुर्की और ग्रीस के बीच में आ रहा है उसे हम जानते हैं एजियन सी के नाम से या एजियन सागर। फिर हम आगे बढ़े थोड़ा सा तो देखिए यहां पर आ गया कौन सा पार्ट, यहां पर ग्रीस है, ये इधर इटली है। और यदि मैं सिंपल सा बोलूं तो इटली के जस्ट नीचे जो सागर नजर आ रहा है आपको उसे जानते हैं आयोनियन सागर के नाम से। इटली के देखो पूर्व साइड में, ठीक है, इटली के पूर्व साइड में यहां पर देखो क्रोएशिया है, या फिर इसको क्रोटिया भी बोलते हैं। यहां पर देखिएगा कि यहां पर है एड्रियाटिक सागर या एड्रियाटिक सी, जो कि इटली के पूर्व में है। इटली के पश्चिम में बात करते हैं तो टेरेनियन सी है, या फिर मैं बोलूं तो टेरेनियन सागर। वहीं से हम आगे की ओर चले तो यहां पर हमने देखा था कि यह भूमध्य सागर का ही पार्ट था, और यह भूमध्य जो सागर है वो यहां पर अटलांटिक महासागर से किसके माध्यम से कनेक्ट हो रहा था, जिब्राल्टर जल संधि के माध्यम से। अब ये तो हुए मतलब कि बोले तो यूरोप महाद्वीप के जस्ट नीचे आने वाले जो सागर हैं उनकी हमने बात कर ली। अब देखो बात करते हैं स्पेशली कहां पर, इंग्लिश चैनल का इनका नाम सुना आपने, देखिएगा।
यहां पर देखो, यहां पर बात करते हैं मेनली यूके की, और यहां पर देखिएगा ये फ्रांस है, ठीक है। मैं यहां पर थोड़ा सा लिखने का भी प्रयास करता हूं ताकि आप अच्छे से देख पाओ। देखिए यहां पर हम बात करते हैं तो देखिए ये वाला पूरा का पूरा एरिया कौन सा है, ये फ्रांस का है, ओके। ऊपर बात करते हैं तो ये वाला मान लेते हैं यूके वाला एरिया, और इन दोनों को जो अलग काम कर रहा है वो कर रहा है इंग्लिश चैनल, ठीक है। कौन सा कर रहा है भाई? इंग्लिश चैनल अलग कर रहा है, ठीक है। ये लीजिए इंग्लिश चैनल किसके मध्य है? फ्रांस और यूके के बीच में है, उसे जानते हैं हम इंग्लिश चैनल के नाम से। वहीं पर आप देखिए, वहीं पर आप देखिए कि इधर तो देखो, यहां पर तो हमने देख लिया यूके है, यहां पर हमने देखा फ्रांस है, और यूके के जस्ट इस साइड में नीचे की ओर देखते हैं तो आपको नजर आ रहा है सेल्टिक सी, ठीक है, सेल्टिक सी या सेल्टिक सागर। और इधर की हम बात करें तो देखिए थोड़ा सा और कनेक्ट करने का प्रयास करते हैं। यहां पर ये वाला जो देश है इसे हम जानते हैं आयरलैंड के नाम से, ठीक है, आयरलैंड। और इधर वाला हमने देख लिया कि यूके है, यूके और आयरलैंड के बीच में ये जो सागर है इसे हम जानते हैं आयरिश सागर के नाम से। कौन सा सागर है ये? आयरिश सागर। तो आयरिश सागर कहां हुआ? यूके और आयरलैंड के बीच में। इंग्लिश चैनल कहां है? यूके और फ्रांस के बीच में। और हम देखें कि आयरलैंड और यूके के जस्ट नीचे की ओर देखते हैं तो आता है नजर हमें सेल्टिक सी। वहीं पर आप देखिएगा, वहीं पर <coughs> थोड़ा सा और कनेक्ट करने का प्रयास करते हैं और चीजें भी देखते हैं। देखिए मैं नीचे ऊपर की ओर लेके चल रहा हूं, यहां पर देखिए, यहां पर हम थोड़ा सा कनेक्ट करने का प्रयास करते हैं तो देखो यहां पर ये यूनाइटेड स्टेट यानी यूके की बात हमने कर ली। इधर की बात करते हैं तो देखो यहां पर एक नॉर्वे देश है, कौन सा है? नॉर्वे। यानी यूके के तो हम देखें सिंपल सा तो इस साइड में, और नॉर्वे के देखें तो इस साइड में, ठीक है। आपको पता है कि नॉर्वे है, स्वीडन है, ठीक है, ये ऊपर वाले तीन देश आते हैं ना, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड। यहां पर ये नॉर्वे के जस्ट इस साइड में है और यूके के इस साइड में। यहां पर आता है north sea, या फिर इसे हम बोलते हैं उत्तरी सागर। क्या बोलते हैं भाई? उत्तरी सागर, ठीक है। किसके बीच में है? यूके और नॉर्वे के बीच में। फिर थोड़ा सा हम और चलने का आगे की ओर प्रयास करते हैं ना, यहां वाले एरिया में, वहां पर भी हम कुछ बातें हैं वो देखने देखते हैं थोड़ी सी। देखिए हम यहां से चले, ये वाला एरिया, ठीक है।
यहां पर देखो आप, थोड़ा सा कनेक्ट करने का प्रयास करना, आसानी से हो जाएगा। देखो यहां वाले कुछ देश, ताकि आप आसानी से देख पाओ। देखो ये हमने बात कर ली कि सर ये नॉर्वे है, ठीक है। नॉर्वे से आगे चलते हैं तो आपको नजर आएगा स्वीडन, और स्वीडन के बाद में आगे चलेंगे तो आपको नजर आएगा फिनलैंड, फिनलैंड, ठीक है। यानी नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड। यहां के आसपास नीचे वाला जो एरिया है मेनली, जो स्वीडन और फिनलैंड के बीच में नजर आ रहा है, ये वाला एरिया, इसे हम जानते हैं किस नाम से भाई? बाल्टिक सागर। क्या कहते हैं दोस्तों? इसको कहते हैं हम बाल्टिक सागर, ठीक है, बाल्टिक सागर। वहीं पर हम देख रहे हैं कि स्वीडन और फिनलैंड के बीच में ये जो खाड़ी सी नजर आ रही है, इसे हम कहते हैं बोथनिया की खाड़ी या गल्फ ऑफ बोथनिया। वहीं पर हम देखें, देखो यहां पर एस्टोनिया है, ये कौन सा है? एस्टोनिया। एस्टोनिया ऊपर फिनलैंड है, इन दोनों के मध्य में जो खाड़ी नजर आ रही है हमें, उसे हम जानते हैं फिनलैंड खाड़ी के नाम से। लेकिन फिलहाल के लिए आप इतना देख सकते हैं कि स्वीडन और फिनलैंड इन दोनों के जैसे बीच में देख रहे हैं तो हमें नजर आ रहा है बाल्टिक सागर। लेकिन देख, याद रखिएगा बाल्टिक जो देश है वो यहां नहीं है ना, वो इटली के आसपास वाला जो एरिया है पूर्वी साइड का, वहां के जो देश है उन्हें बाल्टिक देश कहते हैं। लेकिन बाल्टिक सागर जो है वो यहां पर है। वहीं से आप कुछ बातें और कनेक्ट करने का प्रयास करें तो देखिए जरा, यदि आप इससे ऊपर जाने का प्रयास करते हैं, ठीक है, ऊपर जाने का, तो देखो जरा यहां पर देखो, ताकि आप आसानी से देख पाओ। ये वाले हैं, हमने बात कर ली, ये वाला ये इधर आते हैं ना, देखो स्वीडन, फिनलैंड, नॉर्वे, और इसके इस साइड में आते हैं ना तो आपको रसिया नजर आ जाएगा, ठीक है, रसिया नजर आ जाएगा। और रसिया से ऊपर की ओर देखते हैं यहां पर, ठीक है, तो ये वाला जो है पूरा का पूरा व्हाइट व्हाइट सा नजर आ रहा है आपको, इसे बोलते हैं हम आर्कटिक ओशियन या फिर आर्कटिक महासागर। वहीं पर, वहीं पर यदि आप थोड़ा सा और देखें तो देखो, मैं थोड़ा सा जूम करता हूं ताकि आप अच्छे से देख पाओ। यहां पर देखो, एक तो नजर आएगा आपको कारा सागर, यहां पर मैं थोड़ा सा लिखता हूं ताकि आप अच्छे से विजिबल कर पाओ। देखिए जरा, यदि मैं बात करूं यहां की, ठीक है, ये वाला जो एरिया है, ये वाला एरिया आता है कारा सागर, क्या कहलाता है? कारा सी, या फिर मैं बोलूं तो कारा सागर, ओके। वहीं पर आप बात करें, यानी कि जस्ट, यानी कि हम देखें तो ये वाला जो एरिया है कारा सागर के इधर वाला, इसे बोलते हैं बैरेनेट सागर, या बैरेंट सागर, ठीक है। एक आपने नाम सुना होगा व्हाइट सी का, हाँ भाई व्हाइट सी का नाम सुना है। तो व्हाइट सी की हम बात करते हैं तो देखिएगा व्हाइट सी जो आपको नजर आएगा वो व्हाइट सी नजर आएगा इस वाले एरिया में, ये वाला हो गया, ये वाला जो एरिया है, ठीक है, ये वाला मेनली ये वाला जो एरिया है इसे हम कहते हैं व्हाइट सी के नाम से, व्हाइट सी यानी सफेद सागर। क्लियर है? इसके बाद में भी कुछ बचे हैं, मैं एक बार में क्विक रिवीजन भी आपका और करवा दूंगा। देखो हम आगे चलते हैं, मेनली हम ये कह सकते हैं कि जैसे ये फिनलैंड है, फिनलैंड से आगे चलते हैं तो फिनलैंड से आगे चलते ही किसका नजर आ जाएगा हमें, वो नजर आ जाएगा रसिया। रसिया का जो ये वाला पार्ट है ना, ये वाला पूरा का पूरा जो नजर आ रहा है आपको, इसे हम किस नाम से जानते हैं, व्हाइट सी के नाम से। आगे बढ़े, ऊपर वाला हमने देख लिया था बैरेनेट सागर था, इधर वाला कौन सा था, कारा सागर था। वहीं से आगे चलो, देखो ये नॉर्वे आ गया, और नॉर्वे के बाद में देखो ऊपर की ओर बात करते हैं, यहां पर नीचे की ओर देखो हमने क्या देखा था, ये वाला आयरलैंड है, ये वाला आयरलैंड है, और ये वाली जो बिल्डिंग सी नजर आ रही है इसे हम जानते हैं आइसलैंड के नाम से। किस नाम से? आइसलैंड के नाम से। आइसलैंड से ऊपर चलते हैं तो आपने नाम सुना होगा ग्रीनलैंड का, जो कि डेनमार्क के अधीन है, ग्रीनलैंड का, और ये डेनमार्क के अधीन है। चलिए यहां पर आप थोड़ा सा कनेक्ट करने का प्रयास करना। यदि हम इसे देखते हैं इस वाले एरिया को, और ये वाला जो सागर है, यहां पर हम बात करते हैं तो एक जल संधि इन दोनों के बीच में है। उस जल संधि को जाना जाता है डेनमार्क के नाम से। शायद आपको अच्छे से विजिबल भी हो जाए, मैं प्रयास करता हूं। ये देखिए यहां पर डेनमार्क स्ट्रेट, या फिर मैं बोलूं डेनमार्क जल संधि किनके बीच में है, ये आइसलैंड है, और इधर वाला कौन सा है, ग्रीनलैंड है। ग्रीनलैंड जो है वो डेनमार्क के अधीन है, ठीक है। तो इसलिए हम ये भी बोल सकते हैं कि आइसलैंड और डेनमार्क इन दोनों के बीच में है। और उस खाड़ी को हम किस नाम से जान रहे हैं, सॉरी स्ट्रेट को, वो नाम है डेनमार्क, ठीक है, क्योंकि ये ऊपर वाला डेनमार्क के अधीन है। यहां तक की बात समझ में आई, कौन सा, कि आइसलैंड और डेनमार्क के बीच में जो है वो जानते हैं हम डेनमार्क जल संधि के नाम से। यहां पर हम देखें थोड़ा सा तो इधर वाला जो सागर है, देखो ये कनेक्ट कहां कर रहा है, चलिए इधर वाला जो सागर है ये वाला, इस वाले सागर को जानते हैं हम उत्तरी अटलांटिक सागर के नाम से, या north Atlantic sea, sorry ocean बोलेंगे ना, नॉर्थ अटलांटिक चलिएगा, उत्तरी अटलांटिक महासागर, ठीक है, या ओशियन। ऊपर की ओर देखते हैं, ऊपर की ओर, ठीक है, ऊपर की ओर वाली बात करते हैं। देखो ये नॉर्थ अटलांटिक महासागर हो गया, यहां पर ये बीच में डेनमार्क जल संधि है जो इन दोनों को अलग कर रही है। ऊपर की ओर देखते हैं तो आपका वापस आ जाता है कौन सा, आर्कटिक सी, ठीक है, या आर्कटिक महासागर, सी तो नहीं बोलेंगे, आर्कटिक महासागर, ओके। नीचे की ओर कौन सा है, उत्तरी अटलांटिक महासागर, या फिर मैं ये भी बोल सकता हूं सिंपल सा कि ये जो डेनमार्क जल संधि है वो अटलांटिक महासागर को आर्कटिक महासागर से जोड़ने का काम करती है। इतनी बातें हैं, आसानी से आपको समझ में आई होंगी। मैं एक बार क्विक रिवीजन आपको करवा देता हूं, देखिए। चलिए, यहां से हम स्टार्ट हुए थे नीचे की ओर से, चलिएगा यहां पर थे, यहां पर हम देख पा रहे हैं कि ये वाला जो पूरा का पूरा एरिया है वो अटलांटिक ओशियन का है। अटलांटिक ओशियन के बाद में हम आगे की ओर बढ़े थे और आगे की ओर जैसे ही हम बढ़े थे तो हमें नजर आ रही थी जिब्राल्टर जल संधि, जो कि मोरक्को देश अफ्रीका और स्पेन देश यूरोप के, इन दोनों के बीच में थी। यहां से इस रास्ते के माध्यम से हम आगे गए तो भूमध्य सागर नजर आया था। भूमध्य सागर से हम आगे की ओर चले तो हम चलेंगे सीधा इटली तक, ठीक है, इटली, ये आ गया इटली। इटली का जो पश्चिमी वाला भाग था उसे नाम दिया था हमने टेरेनियन सी का, और इटली के पूर्वी भाग को नाम दिया था एड्रियाटिक सी। इटली के जस्ट नीचे बात की थी हमने आयोनियन सी। फिर हम आगे चलते थे और ग्रीस के पास आए, यहां पर आए तो ग्रीस था, यहां पर देखा तो तुर्की था, ठीक है। इन दोनों के जो बीच में था वो उसे नाम दिया था हमने एजियन सी। फिर क्या था कि ये तुर्की का पार्ट था और ये भी तुर्की का पार्ट था। ये तुर्की का पार्ट मैंने बताया था कि यूरोप महाद्वीप का है और ये एशिया महाद्वीप का है। तुर्की जो है वो दोनों देशों, दोनों महाद्वीपों में आता है, यूरोप में भी आता है और एशिया में भी आता है। देखिएगा तुर्की को दो भागों में विभाजित करने वाला जो सागर है उसका नाम था मरमरा सागर। इस मरमरा सागर से हम आगे की ओर बढ़ते हैं तो देखिएगा आपको नजर आएगा blacksea यानी काला सागर। काला सागर के ऊपर जस्ट हमने देखा था एजोव सागर, जो कि कर्च जल संधि के माध्यम से आपस में जुड़े हुए थे। वहीं पर हम बात करते हैं तो हम वापस आए थे और हम आए थे कहां पर, यूके के और फ्रांस के पास में, ठीक है, जहां पर आपको क्या देखने को मिला था, एक तो मिला था सेल्टिक सी जो कि आयरलैंड और यूके के जस्ट नीचे था, और एक देखो यहां पर यूके और फ्रांस के बीच में जो था उसने नाम दिया था हमने कौन सा, इंग्लिश चैनल। यहां पर आयरलैंड और यूके के जो बीच में था उसको नाम दिया था हमने आयरिश सागर। और इससे हम जस्ट आगे बढ़े थे और यूके और इधर कौन सा था भाई, नॉर्वे, इन दोनों के बीच में, या फिर मैं बोलूं तो इंग्लिश चैनल से जस्ट ऊपर की ओर चलते हैं तो आपको नजर आता है north sea यानी उत्तरी सागर। इस उत्तरी सागर से हम आगे की ओर बढ़े, ये तीन जो ऊपर वाले देश हैं जिनमें नॉर्वे है, स्वीडन है, फिनलैंड है, तो स्वीडन और फिनलैंड इन दोनों के बीच वाला ये वाला जो पार्ट है इसे नाम दिया था हमने बाल्टिक सागर, ठीक है। फिर हमने क्या किया था, हम ऊपर चले थे कारा सागर, बेरेनेट सागर और व्हाइट सी, यहां पर चले थे। देखिए ये यूरोप वाला था, यहां वाला जो एरिया था ये वाला व्हाइट सी है यानी सफेद सागर, ठीक है। सफेद सागर से जस्ट ऊपर चले हम, यहां पर देख रहे थे कि बेरेनेट सागर था, यहां पर हमने देखा था कारा सागर था। इससे जस्ट ऊपर की ओर चलेंगे तो ये हमें नजर आ जाएगा जो व्हाइट वाला सा है, इसे हमने नाम दिया था कौन सा, आर्कटिक सागर। वहीं से हम इस साइड में और चलने का प्रयास करते हैं तो देखिए आपको नजर आ जाएगा ग्रीनलैंड। ये कौन सा है, ग्रीनलैंड है। नीचे हमने देखा था आइसलैंड। आइसलैंड और ग्रीनलैंड इन दोनों को अलग कर रहा है डेनमार्क जल संधि, ठीक है। डेनमार्क के इस नीचे साइड में देखते हैं तो कौन सा था, उत्तरी अटलांटिक महासागर, और ऊपर की ओर देखते हैं तो कौन सा था, आर्कटिक महासागर। चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।